हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल karnainfotech पे। मेरा नाम है शंकर सोनी। दोस्तों आज हम बात करेंगे जो हिकविजन का जो डीवीआर होता है उसके अंदर हमें कोई रिकॉर्डिंग निकालनी हो तो हम उसको कैसे निकालेंगे। मान लो जैसे हमें कोई हमारे किसी चोरी हो गई या फिर कोई कोई ऐसी घटना हो गई जिसकी हमें वीडियो क्लिप अपनी पेन ड्राइव के अंदर या फिर हमें अपनी डीवीडी राइटर के अंदर वो निकालनी होगी, तो हम उसको कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, आपको आपकी जो माउस है उसके ऊपर करना है राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद आपको आना है मेन मेनू के ऊपर। मेन मेनू पे आओगे तो आप ये देखना दोस्तों, आपका जो पासवर्ड होगा अगर आपने लगा रखा है तो पासवर्ड आपका वहाँ पे मांगेगा। आपको आपका पासवर्ड यहाँ पे ओपन करना है। जैसे ही आप पासवर्ड ओपन करोगे आपके सामने ये ऑप्शंस यहाँ पे शो हो जाएंगे, playback, export, VCA, manual, hard disk, ऐसे सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। आपको आपकी जो वीडियो क्लिप है वो आपको निकालनी है, तो आप क्या करोगे, आपको आना है एक्सपोर्ट के ऊपर, जो है ना एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करोगे हमारे सामने ना कुछ एक इस टाइप की स्क्रीन यहाँ पे शो होगी। तो दोस्तों आपको जिस भी कैमरे की रिकॉर्डिंग निकालनी है आपको वो कैमरा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरे को सिर्फ यहाँ पे कैमरा नंबर तीन की रिकॉर्डिंग निकालनी है तो बाकी को मैं अनचेक कर दूंगा और सिर्फ कैमरा नंबर तीन को यहाँ पे मैं चेक रखूँगा। अब दोस्तों ये हो गया स्टार्ट टाइम और एंड टाइम ऑफ रिकॉर्ड, मतलब ये मेरे इतने इतने दिन की इसके अंदर रिकॉर्डिंग सेव है। ये मेन स्ट्रीम आ गई, ये यहाँ पे आ गया। अब दोस्तों ये आ गया स्टार्ट टाइम। आपको जिस भी तारीख की आपको यहाँ पे जो वो है रिकॉर्डिंग निकालनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, जो भी आपको डेट करनी है यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी टाइम सिलेक्ट कर लेना, जो भी जिस भी टाइम की आपको रिकॉर्डिंग स्टार्ट से निकालनी है। मतलब रिकॉर्डिंग आपको जिस दिन की और जिस टाइम से निकालनी है, आप जो स्टार्ट टाइम है वो यहाँ पे आप स्टार्ट टाइम डाल देना। अब आता है यहाँ पे एंड टाइम, मतलब जैसे आपने दो दिन की रिकॉर्डिंग निकालनी है तो आप यहाँ पे स्टार्ट टाइम हो गया, यहाँ पे आप आपका जो एंड टाइम है, एंड डेट है वो यहाँ पे डाल देना और जितने बजे तक की आपको रिकॉर्डिंग यहाँ पे चाहिए आप यहाँ पे डाल देना। दोस्तों यहाँ पे आपको स्टार्ट टाइम डालना है, यहाँ पे आपको एंड टाइम डालना है। जैसे ही आप ये डालोगे आपको नीचे सिंपली सर्च पे क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करोगे तो जो भी फाइल्स थी वो सारी यहाँ पे ऐसे आपको शो हो जाएगी। ये चार्ट में अगर आपको लिस्ट में लेनी है तो आप लिस्ट में भी इसको ले सकते हो। और जितनी भी ये फाइल्स हैं इन सभी की यहाँ पे जो साइज़ है, स्टोरेज जिस जितनी उन्होंने इनकी जो मेमोरी है उन उनका जो साइज़ यहाँ पे शो हो गया है और ये डेट और टाइम के साथ यहाँ पे आपको शो हो जाएगी। अब दोस्तों जो भी आपको रिकॉर्डिंग लेनी है तो आपको क्या करना होगा, आपको जो आपका जो डीवीआर है उसके अंदर जो यूएसबी पोर्ट होता है उसके अंदर जो जिसके अंदर हम माउस लगाते हैं वहीं पे आपको एक पोर्ट और मिलेगा यूएसबी का ही, वहाँ पे आपको आपकी जो पेन ड्राइव है वो लगा देनी है। अगर पेन ड्राइव अगर आप कैसेट के अंदर लेना चाहते हो डीवीडी के अंदर तो आप एक्सटर्नल डीवीडी राइटर आता है उसके अंदर ब्लैंक डीवीडी डाल देना और उसको वहाँ पे आप लगा देना। तो दोस्तों जैसे अब मेरे को ये निकालनी है, जैसे मेरे को ये निकालनी, ये ये फाइल मेरे को चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली बस इसको सिलेक्ट करूँगा। आपको जितनी जो भी चाहिए आप अपने हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। और दोस्तों यहाँ पे आप आके एक्सपर्ट, ये है एक्सपोर्ट, इस पे आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपकी जो भी पेन ड्राइव होगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी।
अब करना है एक्सपोर्ट पर क्लिक। एक्सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों एक्सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद जो हमारी जो हमने कैसेट डाली थी या पेन ड्राइव डाली थी उसके अंदर जो भी हम वीडियो क्लिप पे लेना चाह रहे हैं वो उसके अंदर जानी शुरू हो जाएगी। और जो ये पीली पट्टी है यहाँ पे ये शो होता रहेगा, जीरो से लेके हंड्रेड परसेंट तक यहाँ पे आपको ये शो होता रहेगा।
और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे आ गया है एक्सपोर्ट फिनिश, मतलब कि जो मेरी जो रिकॉर्डिंग थी वो मेरी कैसेट के अंदर आ चुकी है। अगर आप पेन ड्राइव लगाओगे तो वो पेन ड्राइव के अंदर आपके वहाँ पे सेव हो जाएगी। सिंपली आपको यहाँ पे ओके करना है और आपकी जो पेन ड्राइव थी आप उसको निकाल लेना। तो दोस्तों बस ये एक सिंपल इसी सेटिंग होती है, इसको करने से आपकी जो भी बैकअप होता है आप उसको आपके जो भी पेन ड्राइव है या फिर कैसेट है उसके अंदर आप इसको सेव कर सकते हैं। दोस्तों अगर आ, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना।